राम राम दोस्तों, मैं नीरज कुमार। आज हमारे साथ है क्षत्रिय करणी सेना के जिलाध्यक्ष ज्ञान सिंह जी बड़ागांव, जो आने वाली आठ तारीख को जयपुर में क्षत्रिय करणी सेना का एक बहुत बड़ा आयोजन महापड़ाव होने वाला है, जिसके बारे में हमें जानकारी देंगे। राम राम।
नमस्कार, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। क्षत्रिय करणी सेना का चौदह सूत्री मांगों को लेकर आठ तारीख को महापड़ाव है, जो सभी क्षत्रिय मिलजुल कर उस कार्यक्रम को रख रहे हैं। उसमें हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष, प्रदेश अध्यक्ष संदीप सिंह जी चैनपुरा, राष्ट्रीय अध्यक्ष राज सिंह जी शेखावत और हजारों की संख्या में क्षत्रिय मौजूद रहेंगे, जिसका मुख्य उद्देश्य है सर्वप्रथम राजनीतिक पार्टियों से कि सत्ता के अंदर हमें भागीदारी दी जाए, गाय को राष्ट्रीय माता का दर्जा दिया जाए, मॉब लिंचिंग जैसे जो बुचड़खाने बने हुए हैं उनको बंद किया जाए और ईडब्ल्यूएस के अंदर आय की समीक्षा को बढ़ाया जाए। और भी काफ़ी ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेकर हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष सरकारों से सीधा टकराव कर रहे हैं और अनेक अनेक गांव-गांव ढाणियों जाकर क्षत्रिय समाज को जागरूक कर रहे हैं।
तो इस आयोजन चुनाव के एकदम नज़दीक हो रहा है, इसका चुनावी कोई कारण है या समाज का ही कारण है?
देखो, क्षत्रिय करणी सेना का एक उद्देश्य है, हमें रोज़ रोज़ महापड़ाव नहीं डालने की आवश्यकता है, तो चुनाव से पहले हम सरकारों से और जिन जो जो पार्टियां हैं उनके समक्ष हम जो हमारी मांगे रख रहे हैं, जो जो भी सरकार बनेगी वो सरकार हमारी मांगे पूरी करेगी। इस वजह इस वजह से हम ये पड़ाव चुनाव से पहले कर रहे हैं।
तो इस चुनाव में पूरे राजस्थान के लोग या इसका क्षेत्र के कार्य क्षेत्र क्या क्षेत्र कितना रहने वाला है या पूरे देश का है या राजस्थान का है, किस तरीके से?
नहीं, चुनाव राजस्थान के अंदर है और हम राजस्थान के क्षत्रिय समाज के लोगों को इकट्ठा करेंगे। गांव-गांव ढाणी जाकर हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष राज शेखावत जी उनको पीले चावल के तौर पे न्योता दे रहे हैं।
गांव-गांव जाकर जिला पीले चावल का न्योता दे रहे हैं। आप झुंझुनू जिले के जिला अध्यक्ष हैं, झुंझुनू जिले से कितने लोग उस महापड़ाव में शामिल होने वाले हैं?
मैं जिला अध्यक्ष होने के नाते मैं गांव-गांव ढाणी ढाणी जाकर मेरे क्षत्रिय समाज को जागरूक कर रहा हूं, मेरे दादोसा बाबोसा से मिल रहा हूं, उनको मैं समाज की जो पीड़ा है वह बता रहा हूं और हम यहां से हजारों की संख्या के अंदर व्यक्ति लेकर जाएंगे।
अंत में आप समाज को कोई संदेश देना चाहेंगे?
समाज को मेरा यही कहना है कि हम एकजुट होकर सरकारों से लड़ेंगे तब ही हमारी पूछ होगी, अन्यथा हमें पीछे की तरह बैकफुट पर धकेला जाएगा।
ये थे हमारे साथ क्षत्रिय करणी सेना के जिलाध्यक्ष ज्ञान सिंह जी बड़ागांव, जिन्होंने आने वाली आठ तारीख को जो जयपुर में क्षत्रिय करणी सेना का और क्षत्रिय समाज का जो महापड़ाव होने वाला उसके बारे में हमें जानकारी दी।